हेलो स्टूडेंट्स, मैं आनंद सर स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel sci fi study में। स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग class 10th science physics part का UP Board परीक्षा 2024 में आने वाले महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्नों को यहाँ पे देखने वाले हैं। यहाँ पे जितने भी प्रश्न हैं स्टूडेंट्स, वह सभी 2024 बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण हैं, इसलिए इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। अगर आप क्लास टेंथ के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए यह वीडियो बहुत बहुत अधिक महत्वपूर्ण है। और इस वीडियो से पहले बहुविकल्पी प्रश्नों की दो ऑलरेडी वीडियो डाली गई है, अगर वह वीडियो आप नहीं देखे हुए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से पीछे की वीडियो देख सकते हैं। साथ ही साथ पूरे फिजिक्स का, केमिस्ट्री का, बायोलॉजी का सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी यानी लघुत्तरी और दीर्घ उत्तरी प्रश्न की सीरीज भी डाली गई है। अगर वह वीडियो नहीं देखे हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से उस वीडियो को एक बार जरूर देखें। अगर सभी चीज़ें आप अच्छी तरह तैयारी कर लेते हैं सभी क्वेश्चन को, तो निश्चित ही रूप से आप इस चैनल के माध्यम से 90 प्लस की तैयारी आप इस चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर एक है, समतल दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब का आवर्धन होता है। यानी समतल दर्पण द्वारा कोई भी प्रतिबिंब जो निर्मित होता है उसका आवर्धन क्या होता है। तो फर्स्ट ऑप्शन है वन, सेकंड है वन से कम, थर्ड है एक से अधिक और फोर्थ है अनंत। तो यहाँ पे जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, समतल दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब का जो आवर्धन होता है वह वन होता है। अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न नंबर दो है, यदि किसी वस्तु को एक दर्पण के सामने निकट रखने पर प्रतिबिंब सीधा बने किंतु दूर रखने पर उल्टा प्रतिबिंब बने तो वह दर्पण होगा। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन है समतल दर्पण, सेकंड ऑप्शन है अवतल दर्पण, थर्ड ऑप्शन है उत्तल दर्पण और फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर टू अवतल दर्पण यहाँ पे राइट आंसर होगा। उम्मीद करते हैं कि यहाँ तक बिल्कुल आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर तीन है, एक उत्तल दर्पण की फोकस दूरी 10 सेंटीमीटर है, दर्पण की वक्रता त्रिज्या क्या होगी। फर्स्ट ऑप्शन है 10 सेंटीमीटर, सेकंड ऑप्शन है 20 सेंटीमीटर, थर्ड ऑप्शन है 30 सेंटीमीटर और फोर्थ ऑप्शन है 40 सेंटीमीटर। तो देखिए यहाँ पे फार्मूला होता है, वक्रता त्रिज्या पूछा हुआ है यानी आर बराबर होता है, अगर वक्रता त्रिज्या को आर से रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो आर बराबर होता है टू एफ, जहाँ पे एफ जो है फोकस दूरी है, ठीक है। अब यहाँ पे फोकस दूरी 10 सेंटीमीटर दिया हुआ है तो यहाँ से आर का मान क्या हो जाएगा, टू मल्टीप्लाई टेन यानी ट्वेंटी तो यहाँ पे जहाँ पे ट्वेंटी जो ऑप्शन होगा यानी ऑप्शन नंबर टू आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस फार्मूले के माध्यम से आप किसी भी प्रश्न का आप आंसर निकाल सकते हैं इस टाइप से, ठीक है। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू ट्वेंटी सेंटीमीटर। उम्मीद करते हैं कि इस प्रश्न को समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर चार है, उत्तल लेंस द्वारा किसी वस्तु का वास्तविक उल्टा एवं बड़ा प्रतिबिंब बनाने के लिए वस्तु को रखना चाहिए। वस्तु को कहाँ पे रखना चाहिए? तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन है लेंस के फोकस पर, सेकंड ऑप्शन लेंस से टू एफ दूरी पर, थर्ड ऑप्शन है लेंस से एफ तथा टू एफ के बीच, और फोर्थ ऑप्शन है टू एफ से अनंत के बीच। तो यहाँ पे देखिए कौन सा ऑप्शन आपका सही होगा। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, लेंस से एफ तथा टू एफ के बीच, यह आपका राइट आंसर होगा। अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर पांच है, यदि दो माध्यमों के सीमा पृष्ठ पर एक प्रकाश लंबवत आपतित होता है तो अपवर्तन कोण होगा। फर्स्ट ऑप्शन है जीरो डिग्री, सेकंड ऑप्शन है फोर्टी फाइव डिग्री, थर्ड ऑप्शन है सिक्सटी डिग्री और फोर्थ ऑप्शन है नाइन्टी डिग्री। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन जो होगा प्रश्न नंबर पाँच का वह होगा जीरो डिग्री। यह आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर छः है, एक लेंस से 0.2 मीटर दूर रखी वस्तु का आभासी प्रतिबिंब का आवर्धन 0.5 है, यह लेंस होगा। तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन है 0.1 मीटर फोकस दूरी का अवतल लेंस, 0.2 मीटर फोकस दूरी का अवतल लेंस, 0.2 मीटर फोकस दूरी का उत्तल लेंस और 0.1 मीटर फोकस दूरी का उत्तल लेंस। तो देखिए जब आभासी प्रतिबिंब बनता है तो उस समय जो है क्या होता है, अवतल लेंस होता है। अब आवर्धन बोला हुआ 0.5, तो इसमें जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू, ठीक है, 0.2 मीटर फोकस दूरी का अवतल लेंस होगा, ठीक है, 0.2 मीटर फोकस दूरी का वह क्या होगा, अवतल लेंस होगा। यह आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर सात है, एक अवतल दर्पण की फोकस दूरी 10 सेंटीमीटर है, दर्पण की वक्रता त्रिज्या होगी। फर्स्ट ऑप्शन है 10 सेंटीमीटर, सेकंड ऑप्शन है 20 सेंटीमीटर, थर्ड ऑप्शन है 30 सेंटीमीटर, फोर्थ ऑप्शन है 40 सेंटीमीटर। तो अभी हमने बताया ऊपर आपको कि फार्मूला इसमें क्या होता है, टू एफ बराबर आर, ठीक है, टू एफ बराबर आर, एफ की वैल्यू क्या है, टेन है, तो टू मल्टीप्लाई टेन तो क्या हो जाएगा, ट्वेंटी, ट्वेंटी सेंटीमीटर। यहाँ पे ट्वेंटी सेंटीमीटर यानी ऑप्शन नंबर टू में है, तो यह आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक ऊपर इस टाइप का प्रश्न था, वहां पे उत्तल दर्पण था, यहाँ पे अवतल दर्पण है, इस बात का ध्यान रखिएगा, आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर आठ है, फोकस दूरी जिसे एफ से रिप्रेजेंट करते हैं तथा वक्रता त्रिज्या आर के बीच संबंध है। तो फर्स्ट ऑप्शन है एफ बराबर आर, सेकेंड ऑप्शन है एफ बराबर वन बटे में आर, थर्ड ऑप्शन है टू एफ बराबर आर और फोर्थ ऑप्शन है एफ बराबर टू आर। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, टू एफ बराबर आर। अभी हमने इसी बेस पे ऊपर ऊपर सेवेंथ नंबर क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व किया है। तो उम्मीद करते हैं स्टूडेंट्स की वन से लेकर एट तक के सभी प्रश्न आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। यहाँ से अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर दस है, प्रश्न नंबर नौ है, एक अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या बारह सेंटीमीटर है, इसकी फोकस दूरी होगी। फर्स्ट ऑप्शन है ट्वेल्व सेंटीमीटर, सेकेंड ऑप्शन है plus six centimetre, third option है माइनस ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर और फोर्थ ऑप्शन है माइनस सिक्स सेंटीमीटर। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अभी आपने पिछले क्वेश्चन में आपने फार्मूला देखा है, फार्मूला क्या होता है कि टू एफ बराबर आर, ठीक है, टू एफ बराबर आर। यहाँ पे वक्रता त्रिज्या दिया गया है और फोकस दूरी पूछ रहा है, यानी ट्वेल्व वक्रता त्रिज्या है और यहाँ से एफ का मान चाहिए, तो एफ बराबर क्या हो जाएगा, ट्वेल्व और टू कहाँ चला जाएगा, बटे में चला जाएगा, यानी दो से भाग देंगे तो दो छः के बारह यानी छः हो जाएगा। और अवतल दर्पण है, अवतल दर्पण की जो फोकस दूरी होती है वो पॉजिटिव में होती है, यानी प्लस सिक्स सेंटीमीटर या आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। उम्मीद करते हैं कि यहाँ तक बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं और यह इस सीरीज का अगला अंतिम प्रश्न, प्रश्न नंबर टेन है, कांच का अपवर्तनांक अधिकतम होता है। फर्स्ट ऑप्शन है हरे रंग के लिए, सेकंड ऑप्शन है बैगनी रंग के लिए, थर्ड ऑप्शन है लाल रंग के लिए और फोर्थ ऑप्शन है पीले रंग के लिए। तो कांच का अपवर्तनांक अधिकतम होता है आपका बैगनी रंग के लिए, यह आपका राइट आंसर हो जाएगा। बैगनी रंग के लिए कांच का अपवर्तनांक अधिकतम होता है। और आप सभी विद्यार्थियों को ऑल द बेस्ट, सभी स्टूडेंट्स को। और अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। यहाँ पे ऐसे ही दस दस प्रश्नों की सीरीज आपको लगातार प्रोवाइड की जा रही है। साथ ही साथ आपको लघुत्तरीय और विस्तृत उत्तरीय प्रश्न की वीडियो आपको दे दी गई है। अगर वह वीडियो नहीं देखे हुए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से पीछे की वीडियो आप देख सकते हैं। धन्यवाद स्टूडेंट्स, जय हिंद, जय भारत।